पुलिस का आलम ये है कि कुछ करें तो मुसीबत में पढ़ जाएंगे और ना करें तो सवालों में आ जाएंगे अब पुलिस भी सोनीपत में कानून विवस्था को बनाय रखने के लिए आखिर करें तो क्या करें सोनीपत में अपराधी ऐसे बेलगाम है कि कभी किसी व्यापारी पर गोलियां चला कर फिरौती मांगते हैं तो कभी शराब कारोबारी की गोलियों से भून कर हत्या कर संचनी फैला देते हैं आज सोनीपत की क्राइम ब्रांच यूनिट एक पर सट्टा खिलाने वाले तीन युवकों और दो महिलाओं ने तेजधार हत्यारों से हमला कर दिया जिसमें क्राइम ब्रांच यूनिट एक के एसाई अजमेर और हेड कॉंस्टेबल तरौन और सचिन गंभी रूप से घायल हो जुआ खिलवाता है और बारी मातरा में कैश का लेंदे नुरा जुआ खिलवाया जा रहा है उसके उपर रेडिंग टीम तियार करके बेजी गई थी तो जब वहां पे गए जुआ कापू करने की दुरान ही कुछ औरतों ने और व्यक्तियों ने अमला कर दिया जिसमें हमन में पांच जन्म को गर्फतार कर रहा है जो दू आपड़ते हैं तीं ब्यक्ति हैं अजे अंकेत और अमित इनको गई नियारा है इस वारदात की जानकारी देते हुए ACP राहुल देव ने बताया कि पुलिस ने सभी आरोपियों को गरफतार कर लिया है और घायल पुलिस कर्मी अजमेर का इलाज चल रहा है और पुलिस मामली की गंभीरता से जांच कर रही है सोनी पत से सनी मलिक पंजाद केशरी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद